डेस्कटॉप की अगर और अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उस वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं और अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे बिट की प्रॉब्लम के बारे में। ये बिट प्रॉब्लम है क्या? जब भी हम सिस्टम को परचेज करके लेके आते हैं और उसके अंदर सिस्टम में software install करते हैं तो कभी-कभी software install नहीं होता है। ये क्यों नहीं होता है, आज इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने फोल्डर के अंदर दो सॉफ्टवेयर ऐड करके रखे हैं, एक 32 बिट एक 64 बिट। इसके अंदर आप देखेंगे जब मैं सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करूँगा तो एरर यानी कि प्रॉब्लम क्या देता है। तो इस तरीके से आप समझ में आ जाएगा कि ये इंस्टॉल क्यों नहीं हो रहा है। तो इसके बारे में आपको बेहतर जानकारी मिलेगी। और software install करने के लिए बहुत सिंपल इजी ट्रिक होती है, इस पर आप डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। तो आपने देखा यहाँ पर मैंने जब इंस्टॉल किया तो you can't installing बत्तीस बिट वर्जन, यानी कि ये 32 बिट का सॉफ्टवेयर है और मेरे सिस्टम के अंदर में 64 बिट operating system बना हुआ है। अब ये operating system हम चेक कैसे करेंगे कि मेरे सिस्टम के अंदर ये 32 बिट 64 बिट कहाँ पर है। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको डेस्कटॉप पर दिस पीसी एक आइकन दिखाई देगा। आप इस पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से आप प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाएंगे और सिस्टम अबाउट का सेटिंग ओपन होगा। आप उसके अंदर काफ़ी सारी जानकारी ले सकते हैं। तो 32 बिट 64 बिट हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। आप जब भी सिस्टम खरीदें तो आप 64 बिट operating system का ही बनाकर लें। तो यहाँ पर आपको एक दिखाई देगा कि सिस्टम टाइप आपका 64 बिट operating system है, यानी कि अब इसके अंदर जो भी सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल करेंगे 64 बिट से रिलेटेड आप डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें, 100% आपकी ये problem solve हो जाएगी। अब इस सॉफ्टवेयर को किस तरीके से हम डाउनलोड करते हैं, 32 बिट 64 बिट किसी को डाउनलोड करना नहीं आता है, तो आइए मैं इसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे और गूगल के अंदर आप जो भी software install करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर 32 बिट 64 बिट लिखकर उस पर आप क्लिक करेंगे, एंटर करेंगे तो सामने आप देखेंगे काफ़ी सारी कैटेगरियाँ ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर मैं दिखा दूँ आपके सामने डाउनलोड विंडो, यानी कि ये 32 बिट 64 बिट में दोनों में सिस्टम में सपोर्ट करेगा। तो जब भी सिस्टम के अंदर सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड करें तो पहले आप चेक कर लें 32 बिट यानी कि 64 बिट हमारा सिस्टम चलेगा। तो यहाँ पर आप इसके बारे में और नीचे दिखा देता हूँ। प्लेटफार्म के अंदर यहाँ पर दिया हुआ है 32 बिट 64 बिट, यानी कि ये सॉफ्टवेयर आपका 32 बिट में भी सपोर्ट कर जाएगा और 64 बिट में भी कर जाएगा, यानी कि 7, 8, 10, 11 विंडो में। अगर पुराने वर्जन जो हमारे होते हैं 7 से, यानी कि एक्सपी विंडो किसी के पास होगी, उसके अंदर जितने भी सिस्टम सॉफ्टवेयर डालते हैं वो 32 बिट operating system ही होते हैं हमारे।
तो आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि ये आपकी problem solve हो जानी चाहिए। तो इस तरीके से सिस्टम में आप कभी भी software install करें तो 64-bit से रिलेटेड ही download करें और इंस्टॉल करें। उम्मीद करता हूँ ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो गई होगी।